हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम लोग Patna high court assistant phase two exam के ऐसे टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। 20 नंबर का क्वेश्चन होता है अगर प्रीवियस ईयर के पैटर्न को फॉलो करें तो। तो ये जो पिछला साल का अगर क्वेश्चन हम लोग देखें तो उसमें ज़्यादातर क्वेश्चन कंटेम्प्रेरी इश्यू वाले थे, करंट इवेंट में। जो एग्ज़ाम 2016 में हुआ था तो 2016 में जो भी करंट इश्यू चल रहा था उस पर क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो इस बार कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं उसको हम लोग एक एक करके देखेंगे और क्यों इम्पोर्टेंट होता है उस पर भी थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे। तो जो सबसे पहला टॉपिक रहता है वो है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। आप लोग चाहे तो लिख सकते हैं, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 2020 में आया था। इस पर डेवलपमेंट अभी भी चल ही रहा है, कहीं कहीं लागू हो रखा है, कहीं कहीं लागू इन प्रोसेस है। तो यह बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, काफ़ी दिनों तक यह चर्चा में भी था। दूसरा टॉपिक होता है ये रहा आत्मनिर्भर भारत। आत्मनिर्भर भारत जो स्कीम चला था कोरोना के टाइम पे, आ, ये भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक रहेगा, काफ़ी ज़्यादा फेमस रहा था। ट्वेंटी लाख करोड़ का ट्वेंटी लाख करोड़ का पैकेज अनाउंस हुआ था कोरोना के टाइम में, ये इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट है नेशनल हेल्थ पॉलिसी। तो इसको काफ़ी टाइम हो चुके हैं, बट ये चर्चा में इसलिए रहता है क्योंकि सब कुछ अब ऑनलाइन डिजिटलाइजेशन हो रहा है, तो उसको लेके ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंस रखता है। और हेल्थ वाला टॉपिक इसलिए भी इम्पोर्टेंस रखता है क्योंकि कोरोना 2016 के बाद एग्ज़ाम नहीं हुआ है, तो कोरोना वाला जो टॉपिक है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। ऐसे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं जो कि बिहार स्पेसिफिक हो, उसमें एक टॉपिक आ जाता है अपना caste census. Census in general एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन कास्ट वाला एंगल रहने के कारण बिहार में काफ़ी ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट हो जाता है और इस पर क्वेश्चन पूछे जाने की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा बढ़ी हुई है। क्वेश्चन नेक्स्ट है five G twenty. G twenty में भारत को अध्यक्षता मिली है, काफ़ी सालों के बाद ऐसा मौका मिला है, तो यह बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगा क्योंकि पटना में भी एक मीटिंग होने वाला है, पटना राजगीर में भी, तो ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंस इसका थोड़ा सा और बढ़ जाता है। नेक्स्ट है सिक्स, वो रहता है five G, five G technology, जिसमें कि इंडिया एक कंज्यूमर की तरह ही नहीं बल्कि एक technology provider, research and development में भी काफ़ी खर्च कर रहा है, तो इसलिए ये वाला उस एंगल से काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। रिसेंटली बहुत सारे शहरों में, लगभग सारे शहरों में फाइव जी लॉन्च हो चुका है, सर्विस अवेलेबल है। सेवन इस पे आए तो इलेक्ट्रिक व्हीकल।
गवर्नमेंट काफ़ी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट कर रही है अपने एंड से, जितना हो सके इलेक्ट्रिक व्हीकल, बाइक्स, सब कुछ इलेक्ट्रिक होता जा रहा है, तो वहाँ से ये इसका इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और भी ऐसे टॉपिक्स हैं जैसे रशिया यूक्रेन वॉर अभी तक चल ही रहा है। और नेक्स्ट है war and peace in general, जो कि इसी में भी इंक्लूडेड होगा। नेक्स्ट है climate change, climate change and sustainable development goal, ये दोनों कंबाइन करके आप लेक्चर को तैयार कर सकते हैं। और इसमें क्लाइमेट चेंज में ग्लोबल वार्मिंग और भी सारी चीज़ें ऐड हो जाएगी। टेन देख लेते हैं, ये रहा digital India, digital India mission, digital India, इससे रिलेटेड जो भी डेवलपमेंट हुए हैं। एक और इम्पोर्टेंट मैं बात कर लेता हूँ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आप लोग लिख सकते हैं। और इसका जो भी एसे, प्रॉपर मॉडल एसे मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करिएगा। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में ऐड कर दूंगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा है जो कि मैं लिख देता हूँ। Fake news, fake news journalism काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। Thirteen energy crisis, energy crisis, energy security, यह इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि कॉप ट्वेंटी सिक्स जो ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुआ था, उसमें इंडिया को दो हज़ार सैंतालीस तक एनर्जी इंडिपेंडेंट बनाने का गोल रखा गया है, लक्ष्य रखा गया है दो हज़ार सैंतालीस तक। ऐसा लक्ष्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रखे हैं। तो इसलिए ये वाला इम्पोर्ट टॉपिक एनर्जी से रिलेटेड, एनर्जी क्राइसिस या फिर एनर्जी सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा मायने रखता है। और है India China relation, Indo Pacific economic framework, ये भी लिख देता हूँ मैं, Indo Pacific economic framework. English में भी ऐसे लिखना होता है, हिंदी में भी। तो ये इंग्लिश वाला मैं बता रहा हूँ, आप इसका हिंदी और इंग्लिश दोनों, दोनों फॉर्मेट में रट सकते हैं, ये समझ सकते हैं। मैं आपको मॉडल आंसर इसका मॉडल ऐसे प्रोवाइड कर दूंगा। और एक last India China relation, India China relation. तो ये पंद्रह टॉपिक मैं सजेस्ट कर रहा हूँ अपने एंड से। अगर आपके भी, अगर आपके दिमाग में कुछ है कि ये सब टॉपिक भी इम्पोर्टेंट है तो आप उसको भी पढ़िएगा, सिर्फ इसी पंद्रह के भरोसे नहीं रहना है। और इसका मॉडल इससे आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। तो वीडियो में इतना ही, अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।